अनुगमन वेग के लिये वेंजग जो हम लोगों ने कल किया था वो क्या था अनुगमन वेग और विद्धियु धारा में क्या था संबंद था है ना आज क्या पढ़ने हम डेरिवेशन फॉर ड्रिफ्ट वेलसिटी अनुगमन वेग का एक और नाम क्या है बताओ क्या अनुगमन वेग का एक और नाम क्या नाम बताया था अपवाहवी क्या था अपवाहवी है ना ठीक तो अनुगमन वेग के लिए वेंजग डेरिवेशन और चीतर जो आपकी थेवरी है और चीतर जो है वो कल जैसे बिल्कुल सेम रहेगा यह आपके पास में एक चालक तार था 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 या नहीं ठीक इस चालक तार की लंबाई कितनी कितनी इसमाल एल अनुप्रस्त परिछेत का चेतरफल कितना ए अनुगमन वेग वीडी यहां प्लस रहेगा यहां मानस रहेगा आरोपित विभवांतर वी प्लस से धारा निकलेगी प्रवाई धारा आई ओके क्लियर है कि नहीं एक आंक आयतन में उपसित लिक्टरन के संख्या एन और लिक्टरन पर आवेस कितना होता है नहीं करता है ए ना यह पूर का पूर जचीत्र है वो कल जैसे ही आपके पास बना उआ है यह प्लस वाला यहां आरोपित होगा यह मानस वाला यहां आरोपित होगा इसको लिखना है तो लंबाई small L, अनुप्रस्त परिछेत का चेत्रफ़ल, capital A, एक आंक आयतन में उपस्तित इलेक्टरानों की संख्या, small L, एक आंक आयतन में उपस्तित इलेक्टरानों की संख्या, small N, इलेक्टरान पर आवेस E, अनुगमन वेग, VD, आरोपित वी भुहांतर V, तथा E है, चालक के प्रतिक बिंदु पर, विद्दु छेत्र के त्यूटा, E और वो समान ही होगी हर बिंदु पर, ठीक है, हर बिंदु पर क्या होगी, समान होगी, ठीक है, तो इस तरह से, पूरी अगर हम थियोरी को जोड़ते हैं, तो बोलेंगे, माना किसी चालक्टर की अंतर V, प्रवाहित धारा I, तथा चालक के प्रतिक बिंदु पर, विद्दु छेत्र की तीवरता, E है तब, ठीक है, तब से करते हैं, डिरिविशन को स्टार करते हैं, तब, बन जाएगा ने सबसे, कल की ही थेयोरी है, कोई दिक्कत इसमें, नहीं, बोलो, कोई दिक्कत है के थेयोरी में, नहीं है, यस, तो, तब, विबुवांतर बराबर क्या होता है, बताईए, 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 ती यूड़ता कितनी आपकी इसा प्रत्य ब्रिद्ट विन्दू पर विद्धू छेटर की यूड़ता और विस्थापन कितना बताया, यहाँ से यहाँ तक कितना विस्थापन है कितना है L ठीक है यहां से ई कमामने काल लो ए mudar क्या आएगा बताओ वी यह वी जो है कैपिटल बनाना है ना क्योंकि यह बहुंतर है और यह बहुंतर जो होगा कैपिटल लेटर में होगा तो वी अपन एल हो जाएगा ठीक है हूं अब यह दी कि अब कि यह दी इलेक्टरन पर आविश इह हो इह ही लिए हो मैंने इलेक्टरन पर आविश कितना हो इह हो और इह ही होता है अब यह दी इलेक्टरन पर आविश इह हो तब इलेक्टरन पर लगने वाला बल F is equal to क्या होता है बल बताओ F is equal to क्या होता है Q E होता है क्या ये कहां का फार्मूला है बताओ ये कहां का फार्मूला है बोलो अरे ये फार्मूला कहां का है E is equal F जो बले लिखा हूँ आपके पास है ना ऐसा तीरिछा तीरिछा क्यों है विद्धु छेत्र की तीरता की परिवासा से बिल्कुल बिल्कुल है ना यह वाला फार्मुला आपके पास में E is equal to F upon Q0 यह फार्मुला होता है ठीक है तो यहां से F is equal to क्या निकलता है Q0 into E अगर आवेस Q हो तो क्या हो जाएगा F is equal to QE क्लियर होगे सबको कहां से आया राइट क्लियर होगे नहीं तो बताइए F is equal कितना जाएगा बताओ Q के स्थान पर क्या होगे अलेक्टान पर आवेस कितना है E यहां जाएगा E और यह capital E F वराबर QE ना लगाते विए F वराबर small E into capital E आजाएगा अब capital E कमान कितना है बताइए E into capital V E कमान कितना है V upon L ठीक है इसको देते है equation number first ठीक अब अब यदि इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान small M हो तब गती के दितिनियम से क्या लिखेंगे अच्छा दिख रहे कि नहीं है अभी भी दिख रहे कि अब दिखा क्या है अब दिख रहे है तो क्या रिखेंगे अब इदे इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान इसमाल M हो तब गती के दितिनियम से क्या होगा दितिनियम बोलो एफ बराबर म में होता है बिल्कुल है न तो F is equal to क्या हो जाएगा M A इसको देते equation number second और यह था आपका equation number first तो समी करण एक वह समी करण दो से क्या है एक और दो से left hand side is equal to क्या left hand side equal है F F तो right hand side भी क्या हो जाएगी बोलो जाएगे equal है न पीस से line बना देता हूँ मैं तो क्या हो जाएगा left hand side equal तो right hand side भी क्या हो जाएगा equal हो जाएगा तो बताएगे क्या है of MA is equal to E into capital V upon L clear है yes or no A is equal to M कहा है इसके upon में जाएगा E V upon M यहां आ गया तो क्या आ गया M L कि इसको देते हैं equation number 3 अब मैंने कल आप लोगों को बताया था कि जो electron होते हैं वो किस से टकराते हैं बताओ किस से टकराते है इलेक्ट्रों किस से टकराते है हां जयके इसका आ दनाइनों से टकराते हैं है ना क्योंकि परमानौ से electron बाहत्यम से निकले थे और लोगो बताओ किस से टकराते हैं वो दनाइनों से टकराते हैं ठीक है किस से टकराते धनायनों से तो हम यहाँ पर यह मान के चल रहे हैं कि चूकी इलेक्टरान धनायनों से टकराते हैं और यही दो क्रमागत टक्करों के बीच का समय मतलब पहली टक्कर और दूसरी टक्कर मतलब इलेक्टरन पहली धनायन से टकराया एलेक्ट्रान पहले धनायन से टक्राया यह धनायन फिर दूसरा धनायन दो क्रमागत टक्रों के बीच का समय तो कोई लेक्ट्रान यहां पर आकर टक्राया होगा ठीक है एलेक्ट्रान और फिर एक बार और यहां पर टक्राया तो दो क्रमागत टक्रों के बीच का समय यहां ल क्या नाम लिया व्रख्षे श्रांति काल यह यह व्रख्षे थिक है यह इसका नाम, और यह क्या छीज नहिंद been दो क्रमागट टक्करों के धनायों से टक्र आया, फिर क्या होगा वो जब क्तक्रा के उठेगा तो उसका वेक कितना रहेगा सुनने रहेगा आप बताए गाड़ी से मान के चलो आप टकराए तो उठे के बाद में आपका वेग कितना होगा पचास हो जाएगा के खटे बताए बोलो यह आप जब गिर जाओगे जब आप गिर जाओगे तो आपका वेग सुननी रहेगा ना क्लियर यह सार नों बताओ अब सुनने रहेगा तो पहली टकर जैसे पहली टकर हुई तो इलेक्ट्रान का वेग कितना हो जाएगा सुनने हो जाएगा मतला उसका प्राराम्भी के वेग सुनने होगा और फिर क्या करेगा और विद्दुच्छेत्र के प्रभाव पड़ेगा फिर क्या होगा तेजी से जाएगा किसे टकराएगा फिर दूसरे वाले किसे टकराएगा धनायन से टकराएगा तो उसका वेग जो होगा वो अंतिम वेग कहलाएगा और अंतिम वेग वो वीडी कहलाएगा क्यों कि विद्दुच्छेत्र के प्रभाव में वो गती किया है तो वो अन्ती में उसका क्या कर लाएगा अनुगमन वेक कर लाएगा समझ में आरी बात क्या बोल नहीं हूं यह सार नहीं है ठीक क्योंकि इलेक्ट्रान धनायने से टक्रा रहा है और हमने बोले टाउ क्या चीज़े स्रांतिकाल क्या है दो क्रमागत टक्करों के बीच का समय स्रांतिकाल है ठीक है दो क्रमागत टक्करों के बीच का समय स्रांतिकाल है अब मान के चलो टक्कर हुई जैसे पहली टक्कर होगी तो क्या होगा तो रुकेगा और रुकने के बाद में क्या होगा फिर फिर गती करने लगेगा लेकिन जैसे टक्कर होगी उसके बाद में उस से फिर क्या करोंगा तुछ नहीं हुआ लगा नहीं है यह आपको्ट लगा नहीं लेकिन आप मोटर साथ पर चड़ोगी तुस समय कितना से कितना आुए अस समय गिरकर और सुन्हें किना औराटあप्त कराना एक में आप इसका प्रारंबिक व करता है यहां से चकते लिए ता गलता है कि यह वे निकलता यह जगह पर तकराने लिए तो प्रभाव में जिस नियत आउसत वेक से ग्रती करते हैं उस आउसत वेक को क्या बोलते हैं अनुगमन वेक कहते हैं क्लियर है समझवारी बात तो यह लाइन हम यहाँ पर लिखने वाले हैं तो हम यहाँ पर यह लाइन लिखने वाले हैं चूंकि एलेक्ट्रान धनायनों से टकराते हैं लिख देते हैं यह लाइन हम क्योंकि एलेक्ट्रान धनायनों से तकड़ाते हैं यदि दो क्रमागत क्या लिखा हूं मैंने चूंकि लेक्तान धनानों से तकड़ाते हैं यदि दो क्रमागत तक्करों के बीच का समय अर्थात क्या नाम दिए इसको बताओ अर्थात तक्करों के बीच का समय अर्थात क्या नाम दिए श्रांतिकाल है ना अर्थात श्रांतिकाल ताओ हूं तब तब श्रांतिकाल ताओ में लेक्त्रान द्वारा प्राप्त अनुगमन वेग यही आउसत वेग भी हो शक्ते है प्राप्त अउसत वेग या अनुगमन वेग किससे गती के प्रथम समीकरन से प्रथम समीकरन से क्या होगा प्रतम समीकरन बताईए क्या होता प्रतम समीकरण V is equal to U plus 80 यह होता है क्या लिखा मैंने चुकि एलेक्ट्रान धानानों से टक्राते हैं यहीं दो क्रमागर टक्करों के बीज का समय अब्था स्रांतिकाल टाउ हो तब स्रांतिकाल टाउ में के इलेक्ट्राण द्वारा प्राप्त अनुगमन वेग, आशनरा, आप यहां पर प्राप्त अनुगमन वेग को आउसद वेग भी लिख सकते हो, ठीक है? यूकि नोम अनुगमन वेग है, तो प्राप्त अनुगमन वेग क्या हो जाएगा? VD, ने V is equal to क्या होता है? U plus क्या होता है? 80 यह होता है, होता है कि नहीं? तो V के स्थान पर क्या आएगा? V के स्थान पर क्या जायगा? VD, मैंने आपको पहले बता दिया जो अंतीम व्यग होगा, वही क्या कराएगा आप ता अनुक्नमनवेक कर आएगा, अनुकंनगे कर दिया, हमने UK क्या कर दिया, Vd, प्रारमबिक वेक यह होता है, तो u के क्या हो जोह जोह पर सुनने होगा, हां, नहीं होगा अभी बताया ना मैंने, हां,G 0 होगा और A, A ही होगा, और T क्या होला बता ओ, टीके स्थान पर क्या लिखेंगे टीके स्थान पर हाँ हाँ टाउ क्योंकि समय है नहीं तक्राओं के बीज का समय अर्था स्रांतिकाल टाउ तो इसलिए हम क्या लिखेंगे टीके स्थान पर टाउ लिखेंगे बिल्कुल सही है यह होगे टाउ किलेर होगी बात तब स्रांतिकाल टाउ में इलेक्ट्रान दौरा प्राप्त अनुगमन वेग या आउसत वेग गती के प्रिथम समीकर से V is equal to U plus A T अन्तिम वेग जो होगा अनुगमन वेग के बराबर होगा क्योंकि वो विद्धुच्छेत्र के प्रभाव में प्राप्त हुआ है ये प्रारंबिक वेग टक्राने के बाद जब उठा टक्राने के लिए तो वो प्रारंबिक वेग U रहेगा उसका 0 A तो A रहेगा T हो जाएगा टाउ ठीक अब यहाँ पर V D is equal to A A की value कितनी बताओ समीकर नमर 3 से ये 0 तो हटा दो अब A की value कितनी है E capital V upon ML और ये क्या हुआ टाउ के लिए लोगी बात सबको कहां से आया ये कहां से आया समीकर नमर 3 से और इसको देते हो समीकर नमर कौन सा कौन सा देते हैं इसको हम 4 देते हैं ठीक समीकर नमर के चार अब बताना अब बताना तुम क्या नाम आँ चल विद्धारा और अनुगवन वेग में संबंद बता अरे माइक बंद करो माइक बंद करो किसका बज़र है माइक बंद करो आँ चल बताओ अनुगवन वेग और विद्धारा में संबंद क्या होता है अब बोलो बोलो ने ने हमको क्या करना है हमको तो यहीं पर आमारा आंसर आ चुका है हेडिंग कर लिए हमारी बताओ हेडिंग कर लिए अनुगमन वेग और अनुगमन वेग के लिए अनुगमन वेग के लिए बेंज़क निकाल रहे न हम तो भी आतो गया अनुगमन वेग आ गया की नहीं इसको थोड़ा अच्छे से लिगवर देते हैं तो क्या जाएगा वी डी इस इक्वल टू ए कैपिटल वी उपर में टाउ और अपान में अमल यह हो गया यही इलेक्ट्रानों के अनुगमन वेग के लिए बेंज़क है समझ गए तो बता ही क्या लिक्कत है इसमें बोलो है कि किसी प्रकार की लिक्कत नहीं माना किसी चालकतार की लंबाई इसमाल एल एक बाद फिर से देख लो हाना ओर विए दिरताओं में माना किसी चालकतार की लंबाई प्रवाई धारा आय तथा चालक के प्रत्य बिंदू पर विद्धु छेत्र की लंबाई यहां से एक बाद फिर से लेप्ट बराबर है राइड बराबर जाएंगे एक ही वेडियो निकाल लिया एक ही बेरीयो निकालने के बाद चोंकि इलेक्टरान धनायनों से टकराते हैं यहीं डो क्रवागट टकरों के बीच का समयर्था स्रांति काल टाउ हो तब स्रांति काल टाउ में इलेक्टरान दौरा प्रात अनुगमन विग गती के प्रथम समीकर्ण से प्रतम समीकन होता है V is equal to U plus A T तो अंतिम योग जो होगा वही अनुगमन वेक कहलाएगा ये VD U के स्थान पर सुनने होगा मैंने समझा चुका हूँ A और T के स्थान पर टाउ आजाएगा इस तरह से आप A का मान यहां समीकन नंबर 3 से रख देंगे थोड़ा सा अच्छे से लिख देंगे तो VD is equal to E V tau upon ml ये भी सुत्र आपको याद रहना चाहिए ठिक तो ये हो गया आपका अनुगमन वेक के लिए बेंजाए क्लियर है और इस सुत्र आपको मालूम होना चाहिए क्या है सुत्र अनुगमन वेक VD is equal to E capital V tau upon ml clear